हेलो फ्रेंड्स, तो स्वागत है आपका मेरे चैनल में। ये देखिए आज हमने बनाए हैं mirch pakoda. ये बनाने में बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। दोस्तों इस टाइम ज़रूर ज़्यादा लगता है, लेकिन ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। उसके लिए ये हमने mirch ले ली है। ये mirch हमारी सूख चुकी है दोस्तों, 2 दिन हो गए थे तो हमने नहीं बना पाए क्योंकि हमारे पास फ्रिज नहीं है, इसलिए mirch हमारी सूख चुकी है। और ये हमने mirch धो ली थी, अच्छी तरह से साफ़ कर ली थी और कुछ इस तरह से हम बीज में से फाड़ देंगे। और आप चाहें तो इसका बीज निकाल सकते हैं, हमने बीज नहीं निकाला है। और इस तरह से हमने सभी mirch काट के तैयार कर ली हैं। और ये लिए हैं हमने एक प्याज और ये 5 से 6 हरी मिर्च और ये ले लिए हैं आलू। और आलू को इस तरह से हाथों से क्रश कर लेंगे। आप चाहें तो आप जिस तरह चाहें उस तरह तोड़ सकते हैं। और ये देखिए गैस पे रखी है हमने कढ़ाई, उसमें ये 1 चम्मच ऑयल डाला है। ऑयल हमारा गर्म हो चुका है, इसमें डाल दिया है हमने जीरा 1 चम्मच। अब इसमें डालेंगे प्याज। दोस्तों अगर आप आलू में प्याज डालना चाहें तो डाल सकते हैं, अगर आपको नहीं पसंद तो ना डालें। तो ये प्याज हमारा गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब इसमें डाल दिए हमने हरी मिर्च और थोड़ी सी हल्दी। चलाते हुए इसे भी भून लेंगे और उसके बाद डालेंगे हम अपने आलू। देखिए कुछ इस तरह से ये आलू डाल दिए हैं हमने और इसे चलाते हुए मिक्स करेंगे। और अब इसमें डाला है हमने नमक स्वाद अनुसार। दोस्तों यहीं पर अगर आप चाहें तो इसमें लाल मिर्च पाउडर डाल सकते हैं, चाट मसाला भी डाल सकते हैं और यहीं डाल दें आप फ्रेश धनिया। अभी हमारे पास नहीं थे इसलिए हमने नहीं डाले हैं धनिया। और ये हमने सूखे धनिया डाल दिए हैं, सूखा धनिया का पाउडर। और ये हमारे आलू तल के तैयार हैं। अब इसे इस तरह से ये देखिए mirch में भर देंगे अच्छे से। और इसी तरह से हम सभी mirch अपनी भर के तैयार कर लेंगे। देखिए आपको हम दिखा रहे हैं दूसरी mirch भर के, कुछ इस तरह से हम भर लेंगे।
सभी mirch को। तो ये देखिए हमने भर के तैयार कर लिए हैं सभी mirch. अब चलेंगे besan की तरफ। ये हमने एक बाउल ले लिया है, उसमें डालेंगे 1.5 कटोरी besan. ये एक कटोरी दोस्तों, और आधी कटोरी और डालेंगे और इसका एक घोल बनाएंगे। और अब इसमें डालेंगे हम सूखे मसाले, ये जीरा। अब हम डालेंगे हल्दी पाउडर, थोड़ी सी हल्दी पाउडर, और ये नमक स्वाद अनुसार, और इसमें डालेंगे mirch पाउडर और थोड़ी सी हींग। और अब इसे उसी कटोरी से दोस्तों हम पानी लेंगे। और besan हमारा दबा के नहीं भरा था, इसी तरह से हमने भर लिया था। और जितना हमें besan लेना है उतना ही दोस्तों पानी लगेगा, बिल्कुल भी ज़्यादा नहीं लगेगा हमें। और अगर आपका मोटा besan है तो ज़्यादा लग सकता है। ये देखिए हम घोल बना रहे हैं, कुछ इसी तरह से आपको घोल बनाना है। हमारा महीन वाला besan था इसलिए हमें उतना ही पानी लगा है जितना besan. और अगर आपका मोटा besan है तो थोड़ा ज़्यादा लग सकता है पानी। और कुछ इस तरह से हमें घोल बना के तैयार करना है, जिस तरह ये mirch पे कोट हो जाए। ये देखिए घोल की। और गैस पे रख दी हमने कढ़ाई, उसमें डाल दिया है ऑयल। घोल हमारा बन के तैयार था। तो ये mirch हमने एक ले ली है और इसे डिप करेंगे besan में। और जितना एक्स्ट्रा besan है दोस्तों वो सभी इस तरह से निकाल देंगे। और अब ये ऑयल हमारा गर्म हो चुका है तो हमने mirch डाल दी है कढ़ाई में। और इस तरह से हम सभी mirch सेक लेनी है। ये हमने डाल दी है। और ये थोड़ी सी जब सिक जाए, पक जाए, उसके बाद ही हमें पलटना है इन्हें। और इसी तरह से हम पलट पलट के सभी मिर्चें सेक लेंगे। ये देखिए दोस्तों mirch सेक के तैयार है और अब हमने निकाल ली है इसे।
और इसी तरह हम सभी mirch सेंक के तैयार कर लेंगे। और ये दूसरा कोट दोस्तों, अब सभी mirch सेंक लिए हैं, उसके बाद हमें दूसरा कोट करना है इसके ऊपर। तो besan में हमने इसे डिप कर दिया है और इस तरह से हम दूसरा कोट भी कर लेंगे। दोस्तों अगर एक बार mirch सेको तो अच्छी नहीं लगती है और अच्छे से besan भी नहीं चिपकता है। अगर दूसरा कोट करेंगे तभी mirch अच्छी लगती है। और इस तरह से हम सभी mirch सेक के तैयार कर लेंगे। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ ही बेल आइकन प्रेस करें जिससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच सके। तो ये देखिए कुछ इस तरह से हमें सभी mirch सेक के तैयार कर लेनी है। दूसरा कोट भी हमें इसी तरह से सेक लेना है। तो ये देखिए आप देख सकते हैं mirch सभी सेक के तैयार हैं और ये एक प्लेट में हमने निकाल ली हैं सभी। और ये देखिए। और दोस्तों अगर आपको चटनी की recipe देखनी है तो हमारी दूसरी वीडियो देख सकते हैं आप। तो मिलते रहेंगे ऐसी नई नई recipe के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।